वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज की इस वीडियो में आपको अक्टोबर मंत का ग्लैमिको बॉक्स शेयर करूंगी जो के मुझे रेसिफ हो चुका है और इस बार की जो थीम है वो डीप क्लेणिंग है अगर आपको नहीं पता है के ग्लैमिको बॉक्स क्या है तो मैं आपको प्रिणकियर और मेकपकेर और में अरेकिट के रिलेटरड प्रोडेक्ट्स मिलते है जो कि काफी इक्सपेंसिफ होते हैं ऑन काफी फ्रेंट्स के उते हैं तो यह रहा सका चहँता सादेटेयल स्थोचते लिए ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर आल्वेस यहाँ पर इंडियास नंबर वन व्यूट्यू बॉक्स दिया जाता है और यहाँ पर एक इन्फो कार्ड भी दिया जाता है जिसमें सारे प्रोडेक्ट्स के नेम विट प्राइजेस डीटिल्स में दे जाती है तो यहाँ पर वन बाई वन हम चुक करते हैं फर्स्ट हमें वोटरे की तरफ से फेस एन नेक स्क्रब मिला है जिसकी प्राइज है 520 रुपीस एन वोटरे की प्रोडिक्ट्स काफी expensive होते हैं और उल्ली क्लैमिट वेबसेट पर ही exclusive होते हैं यह काफी तरह से work करते हैं तो जलीसे open करते हैं और मैं से use करने के बाद आपको पताऊंगी कि यह scrub कैसा लगा मुझे तो यह कुछ इस तरह की क्रीमी टेक्शर में है एंड में स्मॉल से पार्टिकल्स है जो स्क्रब करने पर यह अच्छे से स्किन को क्लीन कर देता है सो मैं से यूज करूंगी और आपको इसका फीट बैक बताऊंगी तो यह रहा हमारा फॉस्ट प्रोड़िक्ट जो के स्टेप बन है स्टेप टु में हमें यहाँ पर चारकौल मार्क्स दिया गया है जिसकी प्राइज है 300 रुपीज आप देख सकते हो डीक्स फेस मार्क्स है a deep pore detoxifying face marks which cleanses and brighten skin so skin को brighten करता है and clean करता है so इसकी जो price है 300 rupees है next हमें cheek cheek की clay marks मिला है यह gentle face marks है and यह skin को hydrate रबता है and skin को अच्छ से clarify करता है so इसे भी हम use करेंगे and इसका भी feedback मैं आपको जरूर दोंगी so यह रहा हमारा thought product and fourth हमें यहाँ पर lip scrub मिला है जिसकी price है 261 rupees and यह sheer secret का lip scrub है अगर आपके lips पर dead skin हो गई हो तो यह scrub काफी अच्छ से work करता है सारे products काफी अच्छ है मुझे last time mascara receive वह था वह भी काफी अच्छ है and इस time हमें eyeliner pencil मिला है जो कि green in color है and so मैं आपको इसका texture बताऊंगी यह तम से काफी buttery soft का texture है काफी अच्छा लगा मुझे and yes much proof eyeliner है इसलिए हम इसे काजल की तरह भी यूज कर सकते है eyeliner की तरह भी इसे यूज कर सकते है so friends यह थी मेरी आज की video I hope आपको आज का मेरी आज वीडियो अच्छा लगी है यह review अच्छा लगे please आप description बहुत ज़रूँ check out करें मैं इसके सारे details description में provide कर दूँगी so इस मंत के कलाय में को बहुत को ज़रूर आप purchase कर सकते हो link में आपको description में दे दूँगी so आपको next video में मिलती हूँ stay blessed video पसना आए तो like करें सुब के साथ share करें अभी के लिए bye bye stay blessed